रमो अज्ञायारं रमो लोए संबी साहुडं जबस जीन धर्मी का जागिरने हो गया पापि छई वारिस दे आचिरने हो गया पापि छई वारिस दे आचिरने हो गया पंचि पर मेश्टियों को कि आजो नमन जिन्दिगी कासरल ब्याकिरने हो गया जिन्दिगी कासरल ब्याकिरने हो गया पापि छई पर मेश्टियों को कि आचिरने हो गया पापि छई दे आचिरने हो गया पापि छई दे आचिरने हो गया इसमें क्या बताया गया है इसको हम लोग भड़ी भाती पकार से पढ़ेंगे और भड़ी भाती पकार से समझने की चेश्टा करेंगे कि इसमें क्या-क्या किस पकार से हम ग्रहन कर सकते हैं और कोशिस करेंगे कि सभी चीजें हम अच्छी तरह से गिरहने करें और आंगे बढ़ने का प्रयास करें चलिए बाज में डाल का पहला सुथ पढ़ते हैं पहला सुथ पढ़ते हैं जी मुनी सकल बरती बड़े भारीगी भाव भोग निते वेरागी बैरागी यो पावने माई चेंते अनुप्रेख्छा भाई अर्थाद मुनी सकल बरती बड़ भागी मुनी तो पुन्यवान और सकल बरती होते हैं यानि भी पाँच महावरतों के धारी होते हैं भाव भोगन ते वेरागी पाँच महावरतों के धारी होते हैं सांसारेक भोगों से उदासीन रहते हैं सांसारेक भोगों से उदासीन रहते हैं बेराग उपावनवाई चिंते अनुपरच्छवाई बेराग के भाव को मा की तरह जन्म देने वाली बारह भावनाओं का निरंतर चिंतवन करते रहते हैं अर्था इसमें क्या लगा है जो हमारे मुनी महराज होते हैं वो बहुत पुन्न साली होते हैं इसका मैं बता रहा हूँ आपको अगर व्यक्ति का पुन्न नहीं हो अगर व्यक्ति का खुद का पुन्न नहीं हो तो कोई व्यक्ति उसे नीचा गिरा सकता है जब तक व्यक्ति का खुद का अगर पुन्न है तो कोई व्यक्ति किसी को नीचा नहीं गिरा सकता है व्यक्ति को अच्छे कर्म करने के साथ साथ पुन्न अर्जन जरूर करना चाहिए अगर पुन्य अर्जन ब्यक्ती ने नहीं किया तो कभी भी धरासाई हो सकता है अगर हमारे जीवन में पुन्य है अगर हमारे अंदर सच्ची स्रिधा है भगवान की प्रती अगर हमारे अंदर अच्छे कारी करने की चेश्टा है लगन है तो हमें कोई नीचे नहीं गिरा सकता बैसे ही किस विकार जिस विकार अगर पेड़ों की जड़े मजबूत हो अगर क्या हो पेड़ों की जड़े मजबूत हो तो बड़ी से बड़ी आंधी तूपान उसे नीचा नहीं गिरा सकती उसी पिकार अगर हमारा पुन सक्ति साली है तो हम नीचे नहीं गिर सकते उसी पिकार अगर हमारे अंदर सैयम मजबूत है सैयम मजबूत है तो हम विसय भोगों की लालसा नहीं करेंगे सैयम का मतलब है सैयम को बस में करना स्वयम को बस में करना क्या हो गया संयम हो गया पांचों इंद्रियों पे लगाम लगाना पांच इंद्रिय कौन कौन सी है इस परसन रसना घ्राण चक्छू करण जो पांचों इंद्रिया होती है वो हमें सुख चाहती है पांचों इंद्रिया इस परसन इंद्रिये उसे अच्छा पहनने को ओडने को बैठने को सोने को इत्यादी के लिए इस परस करने वाले चीज़ें अच्छी चाहिए रसना रसना इंद्रिये को खाने की चीज़ें चाहिए अच्छी-च्छी रसना घ्राण घ्रान मत्रव उसे सुगंद चाहिए दुरगंद में नहीं रह सकता व्यक्ति चक्छू यानि आखें आखों के लिए सामने मुवी वीडियो सौंग इत्या दिया जिससे ओक्स का उसका मन सांतो बोची उससे देखने के लिए चाहिए इसके बाद में कर्ण कर्ण में बढ़ ब फुर्दान कराएं ओंच तो ओंचनी अंद्रीयां हैं हमारी है जो हमें बस में करनी होती है यह मुणीमय राज होते हैं यह समय अहार करते हैं नहीं कि को सारा परीग्रत्याग करते एं को ऑन कि क्सी चीज़ को अपना नहीं मानते घर मकान घोड़ा वग्डी या घर परिवार माता पिता भाई वहन भुगा वांजी मतलब जितने भी हैं मुन्य महराज किसी को अपना नहीं मानते वो सिर्वक की दृष्टी से देखते हैं कि ये क्या है एक स्रावक हैं सैयम मतलब स्वयम को बसमे करना वह जब एक बच्चे को जनम देती है उसी पड़ार क्या हो जाता है उसी पड़ार क्या कर दिया जिस पकार माने बच्चे को जनम दिया किसको जरम दे दिया माने बच्चे को जरम दिया उसी पकार हमारे अंदर बहरा का उत्पन होना है चलिए और आंगे क्या है तो ये भाई मुनी तो पुन्यवान और सकलवर्ती होते हैं यानि कि पांच महावरतों के दारी पांच महावरत जो पांच पाफ होते हैं हिंसा जूट चोरी कुसीर परेक्र है इस से पकार के उल्टा कर दो तो पांच महावरत होते हैं हिंसा आणू ब्रत चोरी का अचोरी आणू ब्रत हिंसा जूट सत्य ब्रत सत्याणू ब्रत हिंसा जूट चोरी कुसी तो ब्रहम्यचारी व्रत परिग्रे आप परिग्रे तो इस पिकार का उल्टा होता है पांच पापों का उनके महा व्रत होते हैं इसलिए कहा गया है कि और एक और बात है मुनी महराज ऐसे ही नहीं बन जाती बहुत पुर्ण होता है बहुत पुर्ण का होदय होता है तब उनके महराज बनते हैं आगे क्या कहा गया इने चिंतने समसुखे जागे जीमी जोलने पवन के लागे इने चिंतने समसुखे जागे जीमी जुलन पवन के लागे जब हो जे ये आतम जाने तब ही जे ये शिविशो के ठाने अर्थाद इसका मतलब क्या हुगा? जैसे हवा से आग प्रजलत होती है क्या होती है? आग प्रजलत होती है किसे होती है? हवा से किसे होती है? जिस प्रकार हवा से आग प्रजलत होती है बैसे ही बारह भावनाओं के चुन्दन से ममत्य रूपी सुख जागरत होता है समत्य रूपी सुख जागरत होता है समत्य शुख से आत्मिज्ञान वा आत्मिज्ञान से जीव को मोख्श सुख की प्राप्ति होती है अर्थथ क्या है बारह भावनाएं अगर हम बारह भावनाएं तरीके से पढ़ेंगे उसका अर्थ निकालेंगे तो एक एक अर्थ इतनी गहरा ही तक जाएगा कि बास्तों में संसार से बैरग आए विना हम रही ही नहीं सकते जन में मेरे अकेला चेतने सुक दुखिका होगी वारी किसी का क्या एक दिन यह देह जुदी होगी इसमें क्या का गया है जन में मरे अकेला चेतन जब व्यक्ति की आत्माएं अलग अलग है यहां आके मिलना एक अलग बात है रिष्टे नाते घर परिवाद दोस्तियार सब कुछ यहां पर मिले हैं लेकिए उन सब की आत्माएं अलग अलग है तो जन में मरे अकेला चेतन जब व्यक्ति अकेला आता है, अकेला जाता है तो इसको क्या किसी से भैखाना, क्या किसी का बुरा करना क्या किसी से मोह रखना, जबकि सरीर भी अपना नहीं है वारी किसी का क्या एक दिन यहे, देह जुदी होगी अर्था, जब वार किसी का क्या कहें, जब अपनी देह भी अपनी नहीं है अपना सरीर भी अपना नहीं है वार्ग बारभावना में ही क्या आता है, वार्ग इसमें, और एक और बात है, कि ब्यक्ति जीवन भर कमाता है बड़ापे में क्या हालत होती है जरा विचार कीजिए ब्यक्ति जीवन भर पाफ करते कमाता है जूट गोल करके कमाता है और इसके बाद में एक दूसरे का बुरा आईस्या करके कमाता रहता है लाश्ट में क्या था उसके बच्चे ही अपनी मावाब की सेवा नहीं करते क्यों नहीं करते कि बच्चे को संसकारी नहीं मिले सेवा करने के अगर कोई बच्चे ने काम करना चाहा घर का तो मावाब ने टोक दिया कि नहीं तुम काम मत करो ठक जाओगे पढ़ाई नहीं कर पाओगे तुम काम मत करो तुम पढ़ाई करो सरफ पढ़ाई करना अच्छी बात है लेकर संसकारित करना भी जरूरी था बढ़ना क्या होता है चारे पाई पे लेटा है पासना बेटी बेटा है चारे पाई पर लेटा है पास न बेटी बेटा है चिल्लाता है पानी दो कोई न पानी देता है तेरा ही बेटा हो हो तेरा ही बेटा तुझी आगी लगाए रे जीवन है पानी की बूंद कभे मिट जाए रे जीवन है पानी की बूंद कभे मिट जाए रे जरा बिचार कीजिए हमारा जीवन एक पानी की बूंद की वरावार है फिर भी हम दूसरों में कम्या निकालते रहते हैं दूसरों में बुराज्या देखते ने अपना उद्धार करने की वजए दूसरों में बुराज्या देखना ए हमारा सुभाव नहीं है आत्मा का सुभाव नहीं है आत्मा का सुभाव क्या है खुद का उद्धार करना है खुद को आगे वड़ाना है दूसरों में बुराज्य का उद्धार करने का है लेकिन व्यक्ति मोह माया के जंजाल में फस करके सिर्फ दूसरों से ईश्या गुराईं देख करके यहीं फस जाता है मोह माया में फस जाता है परिवार में फस जाता है जो क्या है आत्मा का सुभाव नहीं था वो कर लिया आत्मा का सुभाव सांत सुभावी आत्मा आत्मा का सुभाव सांत रहना है सांत रहे करके सांत परिमानों के साथ जरा विचार के समाधी मरण समाधी मरण कहते किसे हैं समाधी मरण कहते किसे हैं जब हमारे सांत परिडा में ही नहीं रहेंगे तो क्या हम सांती मरान, समाधी मरान कर सकते हैं कभी, जिन्दगी में कभी करी नहीं पाएंगे और समाधी मरान जब करी नहीं पाएंगे तो क्या होगा, गती कौन सी मिलेगी, चार गतियां है चार गतिया हैं कौन सी गति मिलेगी सारी गतिया बिकड़ जाएंगी हमारी जब हम सांत रहने की प्रेक्टिस नहीं करेंगे जब जिन्दिगी भर सांत रहने की प्रेक्टिस करते हैं कुरोद को सांत रखने की प्रेक्टिस करते हैं तब जाके समाधी मरण होता है, ऐसे ही नहीं होता है, समाधी मरण जिसका हो गया एक बार, वै अच्छी ही कदीमे जा करके, आगामी कम से कम समय में मोक्ष को प्राप्त करेगा, जीव, जड़ा बिचार कीजिए, तो यह बारे भावनाओं कब अगर हम विचार करेंगे, तो जब समझ में आएगा कि बास्तों में हमारा जीवन असार है, अनेत असरन, संसार, एकत, अनेत अस्ची, यह बारे भावनाओं जो हमारे लिखी गई है, वो है, वार, तो इस पिकार हमें क्या जानना चाहिए, कि संसार असार है, संसार में हमारा कोई नहीं है, सारे कारिये स्वार्थ पूर्ण जुड़े हुए है, अगर स्वार्थ पूर्ण नहीं होता, तो यह संसार ही नहीं होता, एक पिकार से मैं यह कहीं हूँ, माता पिता अपने बेटे की परवरेस करते हैं किसलिए करते हैं कि बेटा हमारे परिवड़ापे में काम आएगा अगर मा बाप अगर ये सोच करके परवरेस नहीं करते हैं तो ये कुधान देता हूँ आप दूसरों के बच्चों की भी तो परवरेस कर सकते हैं अगर अपने बच्चों के लिए आपका स्वार्थ नहीं है तो आप वार बच्चे भी तो हैं जो गरीवी हारत में हैं जो एदर उदर कूडा भी रहे हैं कचडा भी रहे हैं ऐसे भी बच्चे हैं जो भूंके घूम रहे हैं उनकी भी तो परवरेस कर सकते हैं जरह विचार कीजिए हर कोई स्वार्थ पून जुड़ा हुआ है जो स्वार्थता से निकल करके हमें अपने कल्याण के लिए कारे करना चाहिए आचारी गुरु विद्या सागर जी महराज जो खुद का भी कल्याण कर रहे है वार जन जन की कल्याण में लगे हुए है कि मैं अपने कल्याण के साथ साथ अपने भक्तों का भी कल्याण कर सके जैसे ये के ड्राइवर होता है बस में बैठे हुए लोगों को उनकी मंजिल तक पहुँचाता है जिस विकार एक गुरू टीचर अपने बच्चों को अपने सिस्सों को उस मंजिल तक पहुँचा देते हैं जहां तक वो खुद तो नहीं पहुँचते लेकिन अपने सिस्सों को जरूर पहुँचाने का प्रयास करते हैं और ये गुरू ही ऐसा होता है जो ब्यक्ति को आंगे बढ़ता देख करके बहुत खुस होता है ब्यक्ति को अपने से भी अपने सिस्स मतब बच्चे यानि ब्यक्ति को अपने से आंगे बढ़ता देख करके गुरू ही सबसे जाना प्रसनता पूर्वक होता है प्रसन होता है और वाकी रिष्टे नाते दोस्तियार सब बाहर से तो कहते हैं कि मुझे बहुत खुसी हुई अंदर ही अंदर छोटी सी इस्या भी होती है जो सुभाव में ही रहती है उसे चेंज नहीं किया जा सकता उसका नेगेटिब प्रभाव सक्सेस्फुल व्यक्ति के उपर थोड़ा वहत जरूर पढ़ता है जिसकी जितनी तीप इस्या भाव होगी उसका उतना जादा नेगेटिब प्रभाव पढ़ता है तो जड़ा विचार कीजिए तो संसार में जब कोई अपना है ही नहीं संसार पूरा स्वार्थ कूर्ण चल रहा है तो हम किसके लिए कारी करें हम कारी करना चाहिए हमें अपनी आत्मा के लिए अपनी उन्नती के लिए अपन को सही राहे में चल करके अच्छी गती में जाने के लिए उसकी लिए सबसे बड़ी जो बात होती है वह ती सांथ परिढाम क्रोत का ना आना दूसरों में बुराज्या ना देखना अच्छायों को गिर्हन करना किसी से गिलस सब्दों का प्रियोग नहीं करना इस सारे चीज़ें उसमें समाहित होती है तो बारा भावनाओं में को बैडल भी किसी दिन नपन उससे करेंगे चलिए और आंगे का पढ़ते हैं कि जो मुनी महराज होते हैं वो ममत को छोड़ करके मोक्ष सुक्ष की राय की प्राप्ति के लिए चल देते हैं और कैसे यह बताते हैं जो वन ग्रह गोधन नारी है गजन अज्याकारी इंद्रिये भोगि छिनी थाई सोरे धनु चपुला चपुलाई अर्थात यूबन घर गाएं धन संपत्ति इस्त्री घोड़ा हाती आदेश पालन करने वाले नौकर चाकर और इंद्रियों के भोग यह सवी छड़भंगोर हैं क्या है छड़भंगोर हैं इंद्र धनोस और बिजली की तरह चंचल हैं कि यहां की यहां मतलब जवानि क्या हैं जवानि एक ऐसी चीज है जो व्यक्ति भढ़क जाता यह जवानी में उसे यह कारिये पता नहीं चलते कि बास्तों में क्या अच्छे कारिये हैं क्या गलत कारिये हैं जो उसके मन में आता है वही अच्छा कारिये मानता है वो जवानी के समय में जो उसके मन में आया बस वही अच्छा कारिये है ऐसा मानता है जो कि क्या जो कि क्या ह गलत है ऐसा नहीं जानना चाहिए क्योंकि कहा गया है जरा विचार कीजिए ये छड़ बंगोर है इसलिए गीत भी आया है जिन्दिगी एक किराई का घर है एक नाई की दिनी भुल एक नाई की दिनी निकल ना पड़ेगा जिन्दिगी एक किराई का घर है एक नाई की दिनी निकल ना पड़ेगा मोत जब तुझे को आवाज देगी तुझे को घर से निकल ना पड़ेगा जिन्दिगी किराई का घर है एक नाई की दिनी निकल ना पड़ेगा अर्थात क्या है जब योवन घर गाए धनसंपति घोड़ा हादी सब कुछ छड़ भंगोर है उसी पिकार हमारा जीवन भी छड़ भंगोर है हमारा जीवन कब समाप्त हो जाए किसी को नहीं बता अगर हमें अपने जीवन का किसी को पता ही नहीं है तो हम अपने जीवन में ऐसे कारिये जरूर करें जिससे के दुआरा हमारी तरफ से किसी का दिल ना दुखे अगर किसी का दिल दुखता है तो उसका हमें बहुत पाप लगता है और ऐसे कारिये करते चलें जिससे किसी का दिल ना दुखे वर हमारी आत्मा के लिए क्या सही है वह डारेक्शन में हमेकारिये करना बहुत जरूरी है क्योंकि कि ये क्या है धन संपत्ति आदी क्या है नोकर चाकर आदे सादी सब क्या छड़ भंगोर यानि कहां जाएंगे इंद धनस्वार बिजिली की तरह है ये त्रेंट नश्ठ हो जाएंगे त्रेंट ये जाना देर तक नहीं टिकने वाले वहर क्या कहते हैं आंगे क्यासी संपत्ति मकारिये करना है और अच्छा खाना पीना है चलिए आज जो सथ सवा है आज यहीं बस मक्त करते हैं और आंगे और भावनाओं का बड़ी ही चिंतन करेंगे इसलिए इसमें कहा गया है जीव और सरीर दोनों दूद और पानी की तरफ परस पर मले हुए मिले हुए हैं लेगन बे भिन्न भिन्न ही है एक नहीं है जब एक दम मिले हुए एक दूसरे में समाई हुए भी एक नहीं है तब प्रिकट रूप से ही अलग-अलग विध्वान आपके धन, मकान, पतनी, पोत्र, यादी किसे आपके हो सकते हैं यह अन्यत्भावना क्या है अन्यत्भावना जह हमारा सरीर और आत्मा ही जब हमारा नहीं है मतब ज़ा आत्मा सिर्फ हमारी है और सरीर खुद का जो जिसमें प्रवेश की हुई है जब सरीर भी हमारा नहीं है तो वारवां की लोग हमारे क्या होंगे यह भावना हमें यह बखान कर रही है कि चीजों को समझो यहाँ कोई किसी कर नहीं है हमारी आत्मा अलग है जब सरीर भी अलग है जब दुनों एक साथ होकर की अलग है तो जो घर पत्नी मकान पोत्र पोत्री है तो भागी भिन्न हो गए क्बाइस बहुत दूर हो गए तो तो यह कैसे हो सकते हैं अपने इसलिए किस से प्रीती लगाई है भगवान से प्रीति लगाईए इसलिए भजन भी कहा गया है मैंने तेरे ही भरो से आदिना ते भवर में नई आडाले दई मतलब क्या है भगवान के से प्रीति लगाईए सारे काम बनेंगे सारे काम क्या बनाना है में काम तो अपनी आत्मा को परमात्मा का बनाने का है धन्जपत्ति ये तो हमारे पीछी आएंगे आउटमेटिक पीछी आएंगे यहने हमें लेने के लिए नहीं आना पड़ेगा यह ओटमेटिक पीछी आएंगे वार भगवान से प्रात्ना करता हूं कि सभी जीव को सुख मिले, सांती मिले एवं सभी जीवों के अंदर सद बुद्धिया करके मोक्षपत के रास्ते पर जाएं ऐसे मेरी सद भावना है अब यहीं पर सद्ध्य विराम करते हैं वार जिनमाने इस्तिती करते हैं जावानी के जानते सुझेलो कालो सुवानी मज्तके नमो सदाँ देते हो धो हेजिनिमानी भारते तोहिजा पोदने रेन जो तेरी सरणांगे सुपावे सुखचेन देव बजु अरहंत्यको गुरु सेवान जग्रन दयाधर पालो सदाँ यही मुचिकान क्या हो गया समय भाव भाव का मतला होता है रूप क्या होता है रूप और भाव मतला होते हैं विचार क्या होते हैं विचार पांचों सक्तियां निरंदर परिवर्दन को अंजाम देती हैं हमारे विचार काभी भी चेंज हो सकती है घड़ी पल प्रतीपल चेंज हो रही है तब जाके इसका कंद निकल के थोड़ा थोड़ा यहां का करण निकलना शुरू हो जाता है पल प्रतिपल चेंज हो रही है एक किताब भी पल प्रतिपल चेंज हो रही है तब जाके हजार वर्सों में या सो दो सो बर्सों में फट करके बिखर जाएगी मुबायली पल प्रितिपल चेंज हो रहा है धीरे धीरे जागर क्योंग खराव नश्वर्ता की ओर जा रहा है उसी पेकार हमारा सरीर है कि पल पल नश्वर्ता को प्रात हो रहा है उसी पेकार हमारे विचार है कभी भी चेंज हो सकते हैं तौं दरव्या सयर्ण जहें कॉल अभाव और रभ पांचो सक्थिया निरंदर परिवर्तन को अंजाम देती रहती हैं द्रहेसल संतार वृष में असार है संतार क्या तप सब्सब्स रहा से असार है संसार हमारा नहीं है संसार में अगर सोचें के लोग हमारे हैं तो लोग भी हमारे नहीं है लोगों का सिर्फ जुड़ना स्वार्थ पूरे जब माता पिता स्वार्थी है कि हमारा बेटा बड़ापे में सिवा करेगा इसलिए एक मनुस्य है इसलिए वो साधी करता है, कि साधी की बाद है, हमारे जो बच्चे होंगे तो बुड़ापे का सहारा बन जाएगा, अगर बुड़ापे का अगर सहारा बनने का कोई ड्रामा ना हो, है ना, तो भ्यक्ती दूसरी राहे पर चल सकता है, दूसरी राय पर तो यह जब संसार ही असार है तो संसार से छुटकारा पाने वाला रास्ता हमें ढूड़ना बहुत जरूरी है अगर नहीं ढूड़ेंगे तो हम किसमें हमी गड़े में जाएंगे चलिए वारांगी क्या कहा गया है इसमें कहीं थोड़ा भी सुक नहीं है संसार में रियल में थोड़ा सा भी सुक नहीं है हम सोचते हैं कि हमें इस चीज में सुक मिल जाएगा हमें दूसरी चीज में सुक मिल जाएगा च्छडवान गरिशोक उर यानि कुछ समय के लिए थोड़े से समय के लिए शूख अजब कि अंगर अनंद सुख की प्रापति करनी है तोव हैं अगर हमें अनंदि सुख की प्रापति करनी है तो मोक्ष फल, मोक्ष रूपी सित्षिला में जाकर कि ब्राजमान हो करके यह अनंद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् का मतलब होता है बड़े बड़े गिरंत है जिनमें मोक्षमार का जाने का रास्ता चिपा हुआ है रहस चिपा हुआ है गिरंथों से रहस निकल निकल करके सामने आ ह Southeastaisन जो ऐज जितनी भी ठैज्जस देख रहे हैं वो गय του से निकल के अए हवाई जहाज से चालाई जा रही है पहले तु पिंद्रस प्रफियाक जाते भात जाइज को तो फिर भी समय लग जाता है, बहुमान को तो इतना समय भी नहीं लगता था बहुमान को तो इतना समय भी नहीं लगता था इसलिए कहा भी कहा है? जिनिवाणी मोक्षे नसेनी है जिनिवाणी जिनिवाणी मोक्षे नसेनी है जिनिवाणी इसका मतलब क्या होगा जिन्वाणी है मोक्ष की सीड़ी है अगर किसी एक मंजल से दूसरी मंजल पर आपको जाना है तो सीड़ी का तो वो करोगे ना इस्तिमाल करोगे बिना सीड़ी की नहीं पहुंच पाऊगे उसी पिकार जिन्वाणी है जो मोक्ष जाने के लिए सीड़ ही है अगर आप जाना चाहे तो जन्वारी का अध्यन करना पड़ेगा उपरी उपरी ज्ञान काम महीं आएगा अंदर भुसन पड़ेगा आपको बस्तों में विचार कि चंज उते हैं बास्तों में वह किलाया हमारे अंदर कैसे आती है जिससे हम एक दूसरे के पृति सहानु भूति करते हुए एक दूसरे की मदद करते हुए एक दूसरे को सही रास्ता दिखाते हुए मुख्ष पत्थ के रास्ते पर ले जाएं वह हमें विचार करने के लिए जिन्वाणी ही है तो इस परकार संसार में कोई नहीं है यह असार भावना पर आएं क्या करा आगया हम सुभे असुवे करामी फ़ले जेते भोके जे ये कहीते ते सोते दारा हो ए जो सीरी सब सारत के हैं भीरी अर्थात सुवे असुवे करमों के जितने भी फ़ले हैं सुवे करम अच्छे कारी करने को कहते हैं असुवे करम बुरे कारी करने को कहते हैं सोववः सोवः करमों के जितने भी फल हैं जीवओने अकेला ही हो टाए कौन कोई किसी का दुख नहीं हो गएगा अगर चोट आपको लगई है तो धर्द आपको ही is कह अगर कोई बात भी आपको लगई तो आपको ही दर्द होगा अगर आपको किसी ने मार दिया पीट दिया तो दर्द आपको ही होगा अगर किसी ने आपके साथ गरत किया है तब भी दर्द आपको ही होगा कोई किसी का यहाँ पर दर्द दुख बांटने वाला नहीं है जरा विचार कीजिए कि सरीर सबके अलग अलग दिये गए है आत्मा ही अलग अलग है सरीर भी अलग अलग है सरीर भी अलग अलग है ना आत्मा भी अलग अलग है जरा विचार कीजिए कि जो आत्मा का दर्द होता है सबका अलग अलग है अलग अलग सक्तियां बिद्मान है लेकिन मुक्ष जाने की सक्ति बिद्मान तो सभी के अंदर है अधित्य लोह के अंदर है भब जीव हो गया अभब जीव तो नहीं जाएंगे मुक्ष भब जीव तो जा सकते हैं लेकिन जितने भी मंदर में आये हैं वो भब जीव ही है जो कारी उत्पन होनों उतनी सहन सकती सीलता उत्पन होनी चाहिए ना चलिए और क्या का गया है कि सुब असुब कर्मों की जितने भी फल हैं जीव उन्हें अकेला ही भोगता है इस्त्री पोत्र आदी कोई भी उन फलों को भोगने में जीव का हाथ नहीं वाटता संसार में जो भी हैं सब मतलब के साथ ही हैं क्या है सब मतलब के साथ ही हैं यहाँ पर कोई किसी क्या नहीं है यहाँ पर सब मतलब के साथ ही है एकत्त भावना क्या है एकत्त भावना मतलब अपने आपको अकेला जानना चाहिए अपने आपको अकेला जाने करिके मोच के पत पे चलना चाहिए और आंगी क्या बताया गया है जले पैज्यों जीतन मेला पे भिन्न भिन्न नहीं भेला त्यों प्रकट जुदिदन धामा क्यों है एके मिल सुतिरामा अर्ताद जीव और सरीर दोनों दूद और पानी की तरह परस पर मिले हुए है दूद और पानी की तरह दूद कैसा होता है सपेत होता है दूद तो सपेत होता है उसमें अगर पानी मिला दें तब क्या होगा सपेत ही रहेगा क्या रहेगा सपेत ही रहेगा वर अगर हम दूद से दोस्ती करेंगे तो हमारा रेट बढ़ जाएगा और पानी से दोस्ती करेंगे तो पानी तो पानी ही है इस पिकार हम भगवान से दोस्ती करेंगे तो हमारे सारे काम मेरे अपनी काम कोई नहीं विगाड़ पाएगा अगर हम भगवान से दोस्ती करेंगे दोस्ती करने का मतलब है भगवान की भक्ती करेंगे क्या करेंगे भगवान की भक्ती करेंगे तो हमारा या अपना काम कोई नहीं विगाड सकता, क्योंकि अपना पुन इतना सक्ति साली होगा, हर जगे, किसी भी परिष्टितियों में हो, हर जगे सक्सेस्फुल रहेंगे, अगर भगवान की पिति आपकी आस्ता है, भगवान की पिति सच्ची लगन है, तो पेली बाद तो यही कि अगर भगवा मत नहीं खा सकता उसका सब्से बड़ा जो कारणं वह आच्रण किसकी प्रात्म जिसकी प्रात्म व्यक्ति करता है जिसको व्यक्ति मानता है उसका आचरण उसके अंदर समाहित होना शुरू हो जाता है अगर आप किसी दारुखुर व्यक्ति क्यों मानोगे दारुखुर व्यक्ति के साथ रहोगे तो आपका आचरण भी व्यसाई हो जाएगा दारुखुर वाला अगर आप किसी गुस्यर व्यक्ति के पास रहोगे तो आपका आचरण भी गुस्सेल वाला हो जाएगा एक दूसरों को चिलाने वाला हो जाएगा एक फ्याक्ट है इसे कोई नकार नहीं सकता यह अभी की गिरंद नहीं है बहुत पराने हजारों सालों पहले लेखे गए गिरंदों में बात लिखी हुई है तो हमें हमारे उपर निर्भार करता का हमें कैसी संगती में कारी करना है तोरे असुरे खगादे जेते म्रग जाँ म्रग जोहरी काले दले दे मानी मंत्रे तंत्रे बहु होई मरते अर्थाग देव दानओ चक्रवर्ती आदी कोई कितना ही बड़ा क्यो नहो मोतं से उसी तरह मार डालती है जिस तरह सिरहरन को मार डालता है मनी मंत्रे तंत्रे आदी कोई भी उपाव किशी को मोत से नहीं बचा सकता, यह असरण भावना है, जरा विचार कीजी, यह असरण भावना मतलब है कोई किशी का सहारा नहीं है, अगर म्रत्व आ गई तो आपको जाना ही पड़ेगा, कोई भी वेद कोई भी वेद क्या है काम नहीं आया है सिकंदर जा रहा जक्से सभी हाली विहाली थे पड़ी थी पास में माला मगर दुनों हाथ खाली थे वो तो धन लूटा हुआ था उनका लेकिन जरह बिचार कीजिए कितने पापों के दुआरा धन को लूटा हुआ था कितने पाप किये होंगे कितना पाप उसे लगा होगा आप दूसरों को सता सता करके धन लूट रहे हो तो इसमें पाप लगता है तो इतने पाप के दुआरा धन अरजित किया फिर भी वह मेत्तू के निकट काम नहीं आया जब उसकी म्रत्तू हुई तो काम नहीं आया समय मांगता रहा वैदों से तो मुझे थोड़ा सा समय मिल जाए और से आपको जितनी धन्सपती चाहिए उतनी धन्सपति दे दिये दूगा लेकर नहीं ये मृत्तू है हर कार्य पैसों से नहीं होता है यहां पैसे आपके कार्य नहीं करेंगे सिकंदर पढ़ा रहा को उसे नहीं बचाया visitor का इतनी धन्सपति लूटने के बाद तो मेरे कहने का मतलब है जिस विकार ब्यक्ति कारिय करता है अगर वह है उनका विचार कर ले कि हमें बास्तों में क्या कारिय सही हो सकता है उसका कारी का निरिच्ण करके फिर धन कमाए और उसे अच्छे कारियों में लगाए तो उसके उन्नती जरूर होती है एक गरंतों में लखा हुआ है शिर्फ अपने स्वार्थ के लिए व्यक्ति धन कमाता है आज के मनुस की बात कर रहा हूं मैं व्यक्ति सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए धन कमाते हैं बहुत कम ही लोग ऐसे होंगे जो अपने बारे में ना सोच करके दूसरों के बारे में जाना सोचते हैं बहुत कम लोग ऐसे हैं और हमें अगर दूसरों के बारे में सोचें तो हमारी उन्नती तीन उनी होती है अगर हम किसी को पांच रुपे का भी दान करते हैं तो यह 100% पक्का ही है, कि 101% आपके पास किसी न किसी रूम में मिनीमम 15 रुपे तो आएंगे ही, अगर आप 1 लाख रुपे का दान करते हो, 1 लाख रुपे किसी अच्छे कारिये में लगाते हो, तो 100% 3 लाख रुपे का प्रुपे कहीं कहीं से होगा ही, जरूर होगा, उसे को कोई रोग नहीं सकता यह दान की महमा है देखावे का दान करना अलग बात है स्रिध्धा से दान करना अलग बात है कि अगर जो व्यक्ति अगर स्रिध्धा भावना से करता है कारिये उसके साथ होता है 100% है कोई रोग नहीं सकता उसे और क्या कह गया है और बताते हैं कि देव यानि देवता भी नहीं रोख सकते अपनी मिरत्यु को या मनुस्की मिरत्यु को दानाओ राख्छे साधी भी नहीं रोख सकते चक्वर्ती जो चक्वर्ती राजा आदी होते हैं वो भी नहीं रोख पाएंगे मिरत्यु को कोई कितना ही बड़ा क्यों ना हो मोत उसे कभी उसी तरह मार डालती है पराँगे का है चाहूं गती दुख्य जीवे भरे है परिबरतन पंचे करे है चाहूं गती दुख्य जीवे भरे है परिबरतन पंचे करे है सबे बिधि संसार असारा या में सुके ना ही लगारा अर्थाद जीव चारों गतियों देव दाना रमनुस त्रियंच में दुख्य सहन करता है चार गतियां चार गतियां कौन कौन सी है देव गती मनुस गती त्रियंच गती वार नडग गती चार गतियों में ब्यक्ति भिमण करता रहता है फिर भी क्या होता है उसे चैन नहीं मिलता उसे सुक नहीं मिलता जब व्यक्ति अगर एबात समझ आए कि चारों गत्यों में जब सुक नहीं है तो बड़ी मुश्कल से मोक्ष जाने के लिए मनुस पर्याय मिली है बड़ी मुश्कल से मनुस पर्याय मिली है तो हमें किसी दूसरी के अंदर बुराई ना देखते हुए अच्छाईयों को देखते हुए धर्म का अध्यन करते हुए बिवेक सील बन करके धर्म की मर्यादा को लख करके हमें आत्मा को मोक्ष मारे के रास्ते पे ले जाना चाहिए मोख्ष मारे के राष्टे पे जाने वाला व्यक्ति कभी किसी को दुख नहीं पहुचा सकता खुद भी आंगे बढ़ेंगे और दूसरों को भी आंगे बढ़ा के ले जाएंगे जैसे हमारे आचारी गुर्वित्या सागरीजी महराज खुद भी आंगे बढ़ रहे हैं मोक्षपत के राष्टे पर चल रहे हैं और समझत जो हमारे जैनमुनी हैं वो भी मोक्षपत के राष्टे पर बढ़ रहे हैं और वो प्रेरित करते हैं कि सभी भक्तिगण भी मोक्षपत के राष्टे पर चले हैं एक दूसरे को सताए विना है एक दूसरे को सताए विना हमें क्या करना है उनको सही दिसा दे करके एक दूसरे को गुमराहे किये विना उसको सही दिसा दे करके अगर कोई गलत रास्ते पर जा रहा है तो उसको सही रास्ता बता करके सही रास्ते पर लाना चाहिए और सही रास्ते पर ला करके उसे आंगे बढ़ाने का प्रियास करना चाहिए ताकि वहे विधीवत तरीके से अपने जीवन का कल्यान कर सके यही कहा गया है कि जीव चारों गतियों में दुख सहन करता है सुख उसे कहीं नहीं मिलता अगर आप कहेंगे देव गति में सुख हैं तो सुख तो हैं लेकिन भोग विलासों वाले सुख हैं भोग ते ही रहोगे लेकिन मुक्ष जाना वाला सुख नहीं है मुक्ष नहीं जा पाओगे वहां से मोक्ष कहां से जा पाओगे सिर्फ मनुष गती से ही जा पाओगे मूख्ष तिरियंच गती से देव तो बन सकते हो तिरियंच गती से देव तो बन सकते हो नरक भी जा सकते हो, मनुष भी बन सकते हो लेकिन मोक्ष नहीं जा सकते तिरियंच गती से मोक्ष जाने के लिए तुम्हें मनुस का जनम लेना ही पड़ेगा। जरा विचार की जिए राम भगवान, अनुमान भगवान, महावीर भगवान, आदिनात भगवान, पाहसनात भगवान सब पहले मनुस बने हैं। मनुस के बाद ही कहां गए हैं मोक्षश गए हैं। आप कोई साभी ऐसा उधान नहीं देख पाओगे जिसमें चिडिया मुक्ष गई हो या कभूतर मुक्ष गया हो या कुत्ता विल्ली मुक्ष गया हो या मैडग मुक्ष गया हो देवता तो बन सकते हैं लेकिन मुक्ष नहीं जा सकते हैं मुक्ष जाने के लिए संयम की जरूर I am a 400 मिन को उत्भा ऊंतरा को 25 में करना कि पांच इंद्री हमारी जो बाहरे खुbrand मन इंद्री को थूड़ा बहुत कर लोगे लेकिन मन इंद्री और बसमी करना बहुत कhच ने पांच ओंद्रियां सिर्फ पांच इंद्रियों के ही बराबर है लेकिन ए 한 एकलिए इतनी भारी है पाँचों इंद्रियों को तो एक बार बस में कुछ समय के लिए किया जा सकता है लेकिन मन इंद्रियों को नहीं कर पाओ गई लेकिन कर सकते हो तब अस्या के माध्रम से कर सकते हो जिस दिन अगर मन इंद्रिये हमारे बस में हो गई उस दिन वोसे दिन बहुत बड़ा चमतकार होगा इतना बड़ा चमतकार होगा कि आपके दिमाग में वही आएगा या जैसा आप सोचोगे सामने वही पाऊँगे अगर आपके मन में ख्याल आगया कि कुछ तो गड़बड है तो बस्तों में कुछ न कुछ गड़वर होने वाली है अगर आपके मुने विचार आगा कि नहीं कुछ तो अच्छा होने वाला है बस्तों में अच्छा ही होने वाला है अगर आपको विचार आगा कि कोई मुझे याद कर रहा है याद नहीं कर रहा है तो हो सकता है वहीं व्यक्ति ही याद करता हुगे निकलें और आज़ार विचार जो फाल्दू की विचार हैं वह हमारे छूट जाएंगे मन इंदी बस में हो जाएगी तो वह छूट जाएगी फिर हमारा मन कहां जाएगा भगवान के राष्टे पर जाएगा चलिए और आगे क्या करते हैं मैं दुख सहन करता हूँ द्रब छेत काल भाव वर भाव वर भाव ये पांचों सक्तियां नंतर परिवर्तन को अंजाम देती हैं द्रब जितनी भी बस्तुएं हमें दिखाई दे रहे हैं वो द्रब है धोलक मजीरा ताले किताव कपड़ा केमरा माई जितनी भी चीजें द्रब हैं कि छेत्र छेत्र का मतलब होता है जगहे क्या हो गया जगहे तो द्रब छेत्र काल काल मतलब क्या हो गया